Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में यहाँ पर हम 3 नवंबर 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियो आपको यहाँ पर डेली मिलते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। हाल ही में सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू किस स्टेडियम में लगाया गया है? वेरी सिंपल और वेरी इंपॉर्टेंट। सचिन तेंदुलकर क्योंकि देखिए मुंबई से बिलोंग करते हैं, इसीलिए सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में लगाया गया है। आंसर भी हो जाएगा। महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर के स्टेच्यू का हाल ही में अनावरण किया है। सचिन तेंदुलकर का ये जो स्टेच्यू है फ्रेंड्स, उसकी ऊंचाई यहाँ पर देखिए 14 फीट है। अगर हम मूर्तिकार की बात करें तो ये अहमदनगर के मूर्तिकार प्रमोद कामली के द्वारा बनाई गई है। अब देखिए वानखेड़े स्टेडियम सचिन तेंदुलकर के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है फ्रेंड्स क्योंकि इसी मैदान पर इन्होंने अपना पहला रणजी ट्रॉफी डेब्यू किया था और इस मुकाबले में सचिन तेंदुलकर ने पहली बार शतक भी बनाया था। इसके अलावा 2013 में वेस्टइंडीज के खिलाफ इन्होंने अपने करियर का आखिरी मैच भी वानखेड़े स्टेडियम में ही खेला था। तो इसीलिए मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की 14 फीट ऊंची मूर्ति लगाई गई है। यहाँ पर आपको ये याद रखना चाहिए फ्रेंड्स कि इस साल आईसीसी द्वारा आयोजित किए गए वनडे वर्ल्ड कप 2023 का ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर भी सचिन तेंदुलकर को ही बनाया गया है। सचिन तेंदुलकर ने अपना 100वां शतक 16 मार्च 2012 को बांग्लादेश के खिलाफ मीरपुर के शेर ए बांग्ला स्टेडियम में लगाया था। तो सचिन तेंदुलकर का स्टेचू मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में स्थापित किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको Crazy GkTrick के यूट्यूब चैनल पर जो वीडियोस आते हैं उनकी पीडीएफ को Download करना है तो आप प्ले स्टोर से Root एप्लीकेशन को Download कर लीजिए। जब आप Root एप्लीकेशन में एंटर होंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। जब आप स्क्रॉल करेंगे और नीचे जाएंगे तो आपको फ्री कंटेंट का एक फोल्डर दिखाई देगा। आप उसमें एंटर करेंगे तो वहां पर आपको स्टडी मटेरियल का एक ऑप्शन दिया जाएगा। वहां पर आप Crazy GkTrick के यूट्यूब वीडियोस की फ्री पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं और वहां से Download कर सकते हैं। आपको Crazy GkTrick के वीडियोस की फ्री पीडीएफ इजीली यहां पर अवेलेबल हो जाएगी। I hope update अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, पारुमला पेरुन्नल उत्सव किस दक्षिण भारतीय राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो पारुमला पेरुन्नल उत्सव की बात करें फ्रेंड्स तो ये दक्षिण भारतीय राज्य केरल में मनाया जाने वाला प्रमुख उत्सव है। सामान्यतः केरल राज्य में ये वहां पर ईसाई धर्म के लोगों के द्वारा मनाया जाता है। वहां पर एक ईसाई संत हुए हैं जिनका नाम है बिशप मार ग्रेगोरियस मेट्रोपॉलिटन। इनके सम्मान में हर साल 2 नवंबर को केरल में पारुमला पेरुन्नल त्योहार मनाया जाता है।
इसके अलावा देखिए केरल के अदर फेस्टिवल की बात करें तो ओणम उत्सव, विशु उत्सव, अट्टुकल पोंगाला उत्सव, त्रिशूर पूरम उत्सव और थय्यम उत्सव भी केरल राज्य में मनाए जाने वाले अन्य त्योहार है। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन पारुमला पेरुन्नल उत्सव से है, तो ये भी केरल राज्य में वहाँ के ईसाई मिशनरियों के द्वारा मनाया जाने वाला त्योहार है। इसके बाद आगे आ जाइए, हाल ही में ओडिशा में खोजी गई अवोस मोटला किस जीव की प्रजाति है? तो अवोस मोटला देखिए मछली की एक प्रजाति है जो कि ओडिशा में महानदी के मीठे पानी में खोजी गई है। इस मछली की प्रजाति को अवोस मोटला नाम दिया गया है जो कि अवाउस परिवार से संबंधित है। अब देखिए हाल ही में भारत का जो पश्चिमी घाट का एरिया है फ्रेंड्स, दक्षिण भारत में, वहां पर मशरूम की एक नई प्रजाति को भी खोजा गया है जिसे केंडोलेमाइसेस अल्बो स्क्वामोसोस नाम दिया गया है। तो केंडोलेमाइसेस मशरूम की एक प्रजाति है जिसे हाल ही में पश्चिमी घाट में खोजा गया है और अवोस मोटला मछली की प्रजाति है जिसे ओडिशा में महानदी में खोजा गया है। हाल ही में किसे दूसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार प्रदान किया गया? तो हाल ही में दूसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार से दीनानाथ राजपूत को सम्मानित किया गया है। कौन है ये, इसकी बात करें तो ये देखिए छत्तीसगढ़ के एक सामाजिक कार्यकर्ता है दीनानाथ राजपूत, जिन्होंने छत्तीसगढ़ में आदिवासी महिलाओं के जीवन को बदलने में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो इन्हें 2023 में इनके सामाजिक योगदान के कारण रोहिणी नैयर पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया है। इस साल 2023 में ये दूसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार है, ये भी याद रखिएगा। इस पुरस्कार की शुरुआत लास्ट ईयर नैयर फाउंडेशन के द्वारा की गई है, जो कि देखिए ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए हर साल प्रदान किया जाता है। वैसे यह जो पुरस्कार है ये हर साल देखिए economist administrator doctor Rohini Nayyar की स्मृति में दिया जाता है, जिनका निधन 2021 में हुआ था। लास्ट ईयर पहला रोहिणी नैयर पुरस्कार सेथरिचम संगतम को दिया गया था और अब 2023 में यह छत्तीसगढ़ के सामाजिक कार्यकर्ता दीनानाथ राजपूत को प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भेल का नया अध्यक्ष और एमडी किसे नियुक्त किया गया? तो देखिए भेल, जिसे भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के नाम से जाना जाता है, हाल ही में इसके नए अध्यक्ष और एमडी के रूप में कोप्पू सदाशिव मूर्ति को नियुक्त किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। कोप्पू सदाशिव मूर्ति के पहले नलिन सिंघल भेल के एमडी और अध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहे थे। अब इनके हटने के बाद कोप्पू सदाशिव मूर्ति को भेल का नया अध्यक्ष और एमडी नियुक्त किया गया है। देखिए भेल की जैसा कि अभी हमने बात की, इसे भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के नाम से जाना जाता है, जो कि सार्वजनिक क्षेत्र की एक महारत्न कंपनी है। इसकी स्थापना 1964 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। भेल के नए अध्यक्ष और एमडी कोप्पू सदाशिव मूर्ति को नियुक्त किया गया है।
ओके, तो देखिए यहाँ तक के सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। अब आ जाइए आज की कंट्री इन न्यूज़ में हम रूस को डिस्कस कर लेते हैं, जो कि एशिया और यूरोप दोनों ही महाद्वीप में फैला हुआ है। यूरोप का जो हिस्सा है, अधिकतर रशिया की जो आबादी है वो इसी रशिया में निवास करती है, जो कि यूरोप महाद्वीप में स्थित है। जबकि रशिया का जो पूर्वी हिस्सा है उसे साइबेरिया के नाम से भी जाना जाता है और ये एशिया महाद्वीप का हिस्सा है। नॉर्मली देखिए ठंडा होने के कारण ये क्षेत्र वीरान है। तो ये है रूस। आइए डिटेल देख लेते हैं। रूस की कैपिटल मॉस्को है। क्षेत्रफल के आधार पर यह दुनिया का सबसे बड़ा देश है। रूसी रूबल यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है और व्लादिमीर पुतिन वर्तमान में इस देश के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। पड़ोसी देशों की बात करें तो देखिए थोड़े से ज्यादा हैं, ध्यान से सुनिएगा। Norway, Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Georgia, Azerbaijan, Kazakhstan, चीन, मंगोलिया और उत्तर कोरिया, ये सभी रशिया के पड़ोसी देश हैं। रूस में वर्तमान में 31 यूनेस्को साइट्स हैं, जिनमें बैकाल झील, सेंट पीटर्सबर्ग और क्यूरोरियन स्पेट शामिल है। बेरिंग जल संधि रूस और अलास्का के मध्य में स्थित है। एल्ब्रुस पर्वत रूस की सबसे ऊंची चोटी है और वोल्गा नदी रूस की सबसे लंबी नदी है। रशिया और इंडिया के मध्य में देखिए संयुक्त सैन्य अभ्यास का भी आयोजन किया जाता है, जिसे इंद्र के नाम से जाना जाता है। रोस्कोमोस रशिया की स्पेस एजेंसी का नाम है। तो यह है यूरोप और एशिया में स्थित रशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। हाल ही में रश्मि रंजन स्वेक को किस राज्य का डीजीपी नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट इसलिए है फ्रेंड्स ये क्वेश्चन क्योंकि रश्मि रंजन स्वैन को हाल ही में जम्मू कश्मीर राज्य का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। ये जम्मू कश्मीर के सत्रहवें डीजीपी के रूप में नियुक्त किए गए हैं और ये भारत के एक आईपीएस अधिकारी हैं। इनके पहले जम्मू कश्मीर के सोलहवें डीजीपी दिलबाग सिंह थे, जिनके इस पद से हटने के बाद अब रश्मि रंजन स्वैन को जम्मू कश्मीर का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। यहाँ पर यह याद रखिएगा कि ये उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के भारत के एक आईपीएस अधिकारी हैं, जो कि जून 2020 से विशेष डीजी सीआईडी और जम्मू कश्मीर के खुफिया प्रमुख के रूप में कार्य कर रहे थे। अब आईपीएस अधिकारी रश्मि रंजन स्वैन को जम्मू कश्मीर राज्य का सत्रहवां डीजीपी नियुक्त किया गया है। प्रोजेक्ट कुश भारत की लंबी दूरी की वायु रक्षा प्रणाली परियोजना का विकास कौन सी संस्था कर रही है? तो देखिए नाम से आपको समझ में आएगा कि प्रोजेक्ट कुश जो है फ्रेंड्स, ये भारत में लंबी दूरी की मिसाइल निर्माण से संबंधित एक परियोजना है, जो कि देखिए डीआरडीओ के द्वारा चलाई जा रही है। भारत की defence research and development organisation, जिसे डीआरडीओ के नाम से जाना जाता है, ये प्रोजेक्ट कुश के तहत मिसाइलों का विकास कर रही है।
अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो मिसाइल है ये साढ़े तीन सौ किलोमीटर की रेंज तक मार करने वाली लंबी दूरी की मिसाइल है, जिसका विकास डीआरडीओ के द्वारा किया जा रहा है। वैसे ये जो प्रोजेक्ट है डीआरडीओ के द्वारा संयुक्त रूप से इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ शुरू किया गया है, जिसे मई 2022 में सुरक्षा के लिए भारत की यूनियन कैबिनेट ने मंजूरी प्रदान की थी। तो प्रोजेक्ट कुश के तहत मिसाइलों का निर्माण भारत की संस्था डीआरडीओ के द्वारा किया जा रहा है। यहाँ पर डीआरडीओ की बात करें फ्रेंड्स, तो ये भारत की एक सुरक्षा या रक्षा अनुसंधान से संबंधित अग्रणी संस्था है, जिसकी स्थापना 1958 में की गई थी। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर स्थित है और समीर वी कामत वर्तमान में इस संस्था के चेयरमैन के पद पर हैं। नेक्स्ट देखिए, वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन हैं? वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले खिलाड़ी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के शाहीन अफरीदी बन गए हैं। शाहीन अफरीदी को तो आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स, ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर है, जिन्होंने देखिए सबसे तेज वनडे क्रिकेट में 100 विकेट लेने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। शाहीन अफरीदी ने ये जो रिकॉर्ड है ये इक्यावन मैचों में अपने नाम किया। इन्होंने इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय मैचों में 100 विकेट लेकर इस रिकॉर्ड को अपने नाम किया है। इसके पहले ये जो रिकॉर्ड था ये ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क के नाम था, जिन्होंने इस रिकॉर्ड को बावन मैचों में पूरा किया था। और अब पाकिस्तान क्रिकेट टीम के शाहीन अफरीदी ने इक्यावन मैचों में 100 विकेट लेकर मिचेल स्टार्क का रिकॉर्ड तोड़ा है। तो अब रिकॉर्ड किसके नाम हो जाता है? शाहीन अफरीदी के नाम। यहाँ पर यह भी याद रखिएगा, कुछ दिन पहले एक और रिकॉर्ड बना था कि भारतीय क्रिकेट टीम के युवा ओपनर शुभमन गिल ने वनडे मैच में सबसे तेज 2000 रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया था। शुभमन गिल ने देखिए केवल 21 मैचों में ही 2000 रन बनाकर इस रिकॉर्ड को अपने नाम किया है। और अब शाहीन अफरीदी ने इक्यावन मैचों में 100 विकेट लेकर अंतर्राष्ट्रीय वनडे मैचों में सबसे तेज 100 विकेट लेने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। विश्व शाकाहारी दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो देखिए पूरे वर्ल्ड में वर्ल्ड वेजिटेरियन डे के रूप में हर साल 1 नवंबर को मनाया जाता है। पूरे वर्ल्ड में सभी लोगों को शाकाहारी खाने के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से, शाकाहार के प्रति प्रेरित करने के उद्देश्य से दुनिया के जितने भी वेजिटेरियन समुदाय हैं, संगठन हैं, इनके द्वारा देखिए 1 नवंबर को वर्ल्ड वेजिटेरियन डे के रूप में मनाया जाता है। सबसे पहली बार इस डे को मनाए जाने की शुरुआत 1 नवंबर 1994 में की गई थी। तो 1994 से हर साल 1 नवंबर को वर्ल्ड वेजिटेरियन डे के रूप में मनाया जा रहा है। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना है? तो कॉलिंस डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2023 एआई को चुना गया है।
एआई वर्ड जो कि देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का संक्षिप्त या छोटा रूप है, इसे कॉलिंस डिक्शनरी ने Collins word of the year 2023 चुना है। यहाँ पर देखिए कॉलिंस डिक्शनरी के अनुसार अगर हम एआई की परिभाषा देखें तो modelling of human mental function by computer program, यह कॉलिंस डिक्शनरी के अनुसार एआई का पूर्ण रूप है या इसकी परिभाषा है। वैसे देखिए एआई की अगर हम बात करें तो ये टेक्नोलॉजिकल रिवॉल्यूशन माना जाता है फ्रेंड्स। पूरे विश्व में काफ़ी तेजी आई है हाल ही के कुछ वर्षों में एआई में, और 2023 में तो ये काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहा है। इसीलिए एआई को कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 घोषित किया है। लास्ट ईयर 2022 में perma crisis Collins dictionary word of the year घोषित किया गया था, जो कि पूरे वर्ल्ड में अस्थिरता और असुरक्षा के युग को इंगित करता है। मतलब इसका जो मीनिंग होता है वो पूरे वर्ल्ड में अस्थिरता या असुरक्षा से है। और अब 2023 में एआई को Collins dictionary word of the year घोषित किया गया है। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 3 नवंबर 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में हम भारत के प्रमुख महोत्सव या उत्सव को डिस्कस कर लेते हैं जो कि अलग-अलग राज्यों में मनाए जाते हैं। ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट है। गाय यात्रा उत्सव नेपाल में आयोजित किया गया था, ये अलग देश का है लेकिन याद रखिए बाकी जो भी हम डिस्कस करेंगे वो इंडिया के होंगे। बंगस वैली फेस्टिवल जम्मू कश्मीर राज्य में आयोजित किया जाता है। नुआखाई त्योहार 2023 या विहार मेला ओडिशा राज्य में आयोजित किया जाता है। लाइट हाउस उत्सव और चिखल कालो उत्सव गोवा राज्य में आयोजित किया जाता है। आदि पेरुक्कु उत्सव तमिलनाडु राज्य में आयोजित किया गया है। इसके बाद चाचिन चराई महोत्सव का आयोजन अरुणाचल प्रदेश राज्य में किया गया। लेह लद्दाख में हेमिस त्योत्सव महोत्सव का आयोजन किया जाता है। पहला जनजाति खेल महोत्सव ओडिशा के भुवनेश्वर में आयोजित किया गया। वितस्ता महोत्सव या लेवेंडर महोत्सव का आयोजन भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में किया गया। और उत्तराखंड के देहरादून में हाल ही में बाजरा महोत्सव का आयोजन किया गया था। सभी को याद रखिएगा, सभी इंपॉर्टेंट है। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो Current Affairs हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। Akhaura Agartala cross border rail संपर्क परियोजना भारत और बांग्लादेश के मध्य में शुरू की गई है। यूनेस्को के द्वारा कोझिकोड केरल को सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी गई। Wild life photographer of the year 2023 का खिताब विहान ताल्ली विकास को दिया गया है। हाल ही में बांग्लादेश के जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हुआ है। ब्रिटिश एकेडमिक बुक प्राइज 2023 से नंदिनी दास को सम्मानित किया गया। भारत की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने हाल ही में खुद का एक उपग्रह S S A M U sat launch करने की घोषणा की है।
आगे आइए, एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन ब्रिटेन में किया जा रहा है। दुनिया की पहली passenger carrying flying taxi EHang E H दो सौ सोलह एस को चीन के द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है। फीफा वर्ल्ड कप 2034 का आयोजन सऊदी अरब में किया जाएगा। और लास्ट देखिए, रोड एक्सीडेंट इन इंडिया 2022 रिपोर्ट को ministry of road transport and highways के द्वारा हाल ही में जारी किया गया है। ये सभी ऐसे Current Affairs है फ्रेंड्स जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आ जाइए आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कमेंट में जरूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।